Bollywood actress Kangana Ranaut इन दिनों काफ़ी सुर्खियों में है। सुशांत सिंह राजपूत मामले को लेकर लगातार वो खुलकर अपना पक्ष जनता के सामने रख रही हैं। वहीं पिछले दिनों kangana ranaut अपने मुंबई वाले बयान को लेकर काफ़ी सुर्खियों में थी। दरअसल एक ट्वीट में उन्होंने मुंबई की तुलना पीओके से कर दी थी, जिसके बाद से महाराष्ट्र सरकार और कंगना के बीच काफ़ी अनबन चल रही है। अब हाल ही में एक्ट्रेस को समाजवादी नेता मनीष जगन अग्रवाल ने एक ट्वीट के जरिए सलाह दी है। उन्होंने ट्वीट कर कहा, कंगना जी, आप सबके संघर्षों को गाली देकर, तुच्छ बताकर, सबके ऊपर निशाना साध कर आगे बढ़ना चाहती हैं। karan johar हो या अन्य फिल्म निर्माता, सभी लोगों की सामूहिक मेहनत से ये फिल्म इंडस्ट्री खड़ी हुई है। कोई भी इंडस्ट्री आपकी तरह सबको गाली देकर एक दो दिन में खड़ी नहीं हो जाती। मनीष जगन अग्रवाल के इस ट्वीट पर एक्ट्रेस kangana ranaut ने करारा जवाब दिया है। कंगना ने मनीष जगन के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा, इंडस्ट्री सिर्फ karan johar उसके पापा ने नहीं बनाई, बाबा साहेब फाल्के से लेकर हर कलाकार और मजदूर ने बनाई है। उस फौजी ने जिसने सीमाओं को बचाया, उस नेता ने जिसने संविधान की रक्षा की है, उस नागरिक ने जिसने टिकट खरीदा और दर्शक का किरदार निभाया, इंडस्ट्री करोड़ों भारतवासियों ने बनाई है। कंगना के इस ट्वीट पर लोग खूब कमेंट कर रहे हैं और अपनी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं। इस खबर के बाद आपका क्या कहना है, आप भी ज़रूर कमेंट करके बताएं। आप ऐसे ही bollywood की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए आप bollynews hub आप देखते रहें। आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें। नमस्कार।